Hello students, welcome to Step Up Academy. मैं Anjali Kushwah और मैं हूं आपकी बायोलॉजी ट्यूटर। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 11th के चैप्टर नंबर 4, that is animal kingdom के कौन से टॉपिक को, phylum annelida. मतलब आज की इस वीडियो में हम डिटेल स्टडी करने वाले हैं about phylum Annelida. Previous videos में हम कौन-कौन से फाइलम की डिटेल स्टडी कर चुके हैं? Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes and Aschelminthes. अब आज सिक्स्थ फाइलम की बारी है जो कौन सा है, एनेलिडा। तो चलिए बिना देरी करिए, बिना देरी करे स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या खासियत है इस phylum annelida की। तो सबसे पहले देखते हैं ग्रेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। मतलब बेसिकली हम सबसे पहले क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, जनरल कैरेक्टर्स। तो जनरल कैरेक्टर्स में हम सबसे पहले देख रहे हैं grades of organisation, basically body organisation. तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसी है, ऑर्गन सिस्टम लेवल। मतलब कि जो एनेलिडा है इसमें वेरियस ऑर्गन सिस्टम देखने को मिलेंगे, cell, tissue, organ and organ system. तो कहानी कहाँ पे पहुंच चुकी है, ऑर्गन सिस्टम लेवल पे पहुंच चुकी है कि अब जो हमारे एनेलिडा होते हैं उसमें हमें वेरियस ऑर्गन सिस्टम्स देखने को मिलेंगे। तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन क्लियर हो गया। क्या हो गया body organisation, organ system level. अब बात करते हैं सिमेट्री की। तो सिमेट्री कैसी सिमेट्री होती है, बायलेटरल सिमेट्रिकल। अब बायलेटरल सिमेट्रिकल का क्या मतलब होता है? बायलेटरल सिमेट्रिकल का मतलब होता है कि इनमें सिर्फ वन प्लेन, एक सिंगल प्लेन होगा जिसके थ्रू एक सिंगल एक्सिस होगी, जिसके थ्रू कट, कट करने पर आपको दो equal halves of the organism मिलेंगे। ठीक है, मल्टीपल एक्सिस नहीं होगी, बहुत सारी डिफरेंट एक्सिस नहीं होंगी कि जिनके थ्रू आपने कट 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 काट दिया और बहुत सारे ऑर्गेनिज्म मिल गए, ऐसा नहीं होगा। इसमें सिर्फ एक ही एक्सिस ऑफ सिमेट्री होती है कि एक ही लाइन पे आप कट करोगे तो आपको टू इक्वल हाफ्स मिलेंगे। तो that is known as bilaterally symmetrical. तो सिमेट्री कैसी होगी, बायलैटरल सिमेट्रिकल। जर्म लेयर्स की बात करें तो कितनी जर्म लेयर्स होती हैं, इसमें थ्री जर्म लेयर्स प्रेजेंट होती हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म। इसीलिए हम इस ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं, इसीलिए एनेलिडा को बोला जाता है triploblastic organism, three germ layers. फिर अब जब अगर थ्री जर्म लेयर्स हैं उसमें किसकी बात कर रहे हैं हम, मीजोडर्म की बात कर रहे हैं, तो इसलिए सीलोम का डिस्कशन आएगा। और जब सीलोम का डिस्कशन आएगा तो हम सीलोम के डिस्कशन में हमें पता है कि सीलोम क्या होता है। Coelom is a cavity lined by mesoderm. तो सीलोम एक ऐसी जगह है जिसको कौन लाइन करके रखता है, जिसको लाइन करके रखती है हमारी मीजोडर्मल सेल्स। तो यस, एनेलिडा वो ऑर्गेनिज्म है जिसमें पहली बार हमें ट्रू सीलोम देखने को मिला था। कौन सा है वो ऑर्गेनिज्म, एनेलिडा। तो आपको ध्यान रखना है एनेलिडा आर द ऑर्गेनिज्म जिसमें फॉर द फर्स्ट टाइम हमको ट्रू सीलोम ऑब्जर्व हुआ था। और ट्रू सीलोम क्या होता है, ट्रू सीलोम एक ऐसी खाली जगह है जिसको दोनों तरफ किसने बॉर्डर करके रखा हुआ है, जिसने दो, जिसको दोनों तरफ मीजोडर्मल सेल्स ने बॉर्डर करके रखा हुआ है, जिनकी आउटलाइन किसने बनाई है, मीजोडर्मल सेल्स ने बनाई हुई है। आगे आपको बात समझ, तो इसीलिए आपको याद रखोगे कि जो एनेलिडा होते हैं they are the first organism having true coelom और दे आर ट्रू सीलोमेट्स। अब बात करते हैं हैबिट एंड हैबिटेट की।
तो हैबिट और हैबिटेट का अगर डिस्कशन करें तो they could be terrestrial, they could be fresh water और दे कुड बी marine. ठीक है, तो ज़मीन पे भी रह सकते हैं, पानी में भी रह सकते हैं, और पानी में भी either they could be fresh water और दे कुड बी marine. पानी में भी रह, मतलब पानी में भी ऐसा कुछ स्पेसिफिकेशन नहीं है कि marine ही होंगे और freshwater ही होंगे, marine वाटर में भी रह सकते हैं और freshwater में भी इजीली सर्वाइव कर सकते हैं। ठीक है, फ्री लिविंग और पैरासिटिक। और अगर हम उसके टेरेस्ट्रियल फॉर्म की बात करें तो terrestrial form could be free living और पैरासिटिक। पैरासिटिक का मतलब आपको क्लियर है क्या? लिविंग टिश्यू को होस्ट बनाना और उस पर फीड करना, that is known as parasitic. और नहीं उसको चीज़ को होस्ट करना लिविंग टिश्यू को, that is known as free living. तो they could be terrestrial, fresh water और marine, एंड साथ साथ में फ्री लिविंग और पैरासिटिक। तो आपको ध्यान रखना है, ये इनका हैबिट और हैबिटेट हो गया। आगे देखते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम। तो अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम का बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम एनालिडा का होता है कंप्लीट। तो कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम से आप क्या समझते हैं मुझे बता दीजिए जल्दी से। हैज कितनी ओपनिंग्स? हैज टू ओपनिंग्स, दो ओपनिंग होंगी ना, दो ओपनिंग, हैज टू ओपनिंग्स। और वो टू ओपनिंग्स क्या है? पहली होती है एनस, मतलब पहली होती है माउथ एंड दूसरी होती है एनस। तो there are two openings, mouth and anus. तो इसलिए डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा हो गया? Digestive system is complete. Complete type का डाइजेस्टिव सिस्टम हमें किसमें? एनालिडा में देखने को मिलता है। चलिए आगे देखते हैं तो रेस्पिरेटरी सिस्टम। अभी तक जितने भी फाइलम हमने पढ़े सब में respiratory system and circulatory system was absent, but अगर अब हम एनालिडा की बात करेंगे तो इसमें रेस्पिरेशन देखने को मिला and that is cutaneous respiration. अब क्या समझना है रेस्पिरेशन, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन से? क्यूटेनियस रेस्पिरेशन का मतलब होता है, यहाँ पे मैं अगर आपको एक्सप्लेन करूँ, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन का मतलब होता है रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन थ्रू, किसके थ्रू बताइए, आप सोच पा रहे हैं? स्किन। स्किन के थ्रू अगर रेस्पिरेशन हो रहा है, स्किन के थ्रू गैसेस एक्सचेंज हो रही हैं, कार्बन डाइऑक्साइड निकल के एटमॉस्फेयर में जा रही है और जो ऑक्सीजन है या एयर है वो बॉडी में एंटर कर रही है, बट किसके थ्रू? स्किन के थ्रू। तो ऐसे वाले रेस्पिरेशन को हम बोलते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो एनालिड्स होते हैं उनमें रेस्पिरेशन होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, बट वो रेस्पिरेशन कैसा होता है? It is cutaneous type. तो क्यूटेनियस रेस्पिरेशन देखने को हमको मिलता है किसमें? एनालिड्स में। ठीक है, आगे बात करते हैं, some have branchial gill respiration also. अब देखो ये ब्रैंकियल और गिल रेस्पिरेशन किसमें प्रेजेंट होगा? जो एक्वेटिक फॉर्म है, आपको पता है पानी में रह रहे हैं तो उनके लिए जो बॉडी सरफेस है उससे एक्सचेंज करना बहुत डिफिकल्ट है, तो इसीलिए उनमें प्रेजेंट होते हैं गिल्स। ठीक है, बहुत ही कम, ऐसे बहुत ही फ्यू एग्जाम्पल्स हैं, तो इनमें प्रेजेंट होते हैं गिल्स। तो जब वो गिल्स होते हैं पानी में रहने वाले जो एक्वेटिक हैं, marine या freshwater जैसे भी हैं, उनको रेस्पिरेशन में हेल्प करेगा। तो आपको याद रख सकते हो आप कि अगर टेरेस्ट्रियल फॉर्म है, कौन सा फॉर्म है? टेरेस्ट्रियल, जमीन पे अगर रह रहे हैं, टेरेस्ट्रियल फॉर्म है, तो रेस्पिरेशन किसके थ्रू होगा? तो रेस्पिरेशन होगा क्यूटेनियस स्किन के थ्रू। और अगर एक्वेटिक फॉर्म है, पानी में रह रहे हैं, तो उनमें क्या देखने को मिलेंगे? तो उनमें देखने को मिल सकते हैं हमें गिल्स वगैरह, गिल्स या ब्रोंकाइस। ठीक है, समझ में आ गई बात? तो आपको रेस्पिरेशन क्लियर हुआ अर्थवॉर्म का। अर्थवॉर्म क्यों बोल रही हूँ मैं? क्योंकि एनेलिडा का होल एंड सोल मेंबर जो होता है वो होता है अर्थवॉर्म। सबसे फेमस मेंबर होता है ना कोई भी फैमिली का, ठीक है, तो वो इस फैमिली का कौन है? इस फैमिली का है अर्थवॉर्म। इस फाइलम का अर्थवॉर्म काफी ज्यादा फेमस मेंबर है। तो आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। आगे देखते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। तो अब जो एनेलिड्स होते हैं उसमें सर्कुलेटरी सिस्टम भी वेल डेवलप्ड होता है। और कैसा होता है? Circulatory system is of closed type. तो मैंने आपको बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन वाली वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि ओपन टाइप और close type of circulatory system से हम क्या समझते हैं। तो जो close type of circulatory system होता है उसका ये मतलब होता है कि blood will flow in proper vessels, proper pipeline है, याद आ रहा है आपको? प्रॉपर पाइपलाइन है जिसके थ्रू पानी बहेगा, तो बस प्रॉपर वेसल्स हैं, ऐसे खुले तरीके से नहीं ब्लड फ्लो कर रहा है, प्रॉपर पाथवे हैं, चैनल्स हैं, that is blood, blood vessels, capillaries, उनके थ्रू ब्लड फ्लो कर रहा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Close type of circulatory system. तो इसमें कैसा सर्कुलेटरी सिस्टम होता है एनेलिडा में? एनेलिडा में प्रेजेंट होता है close type of circulatory system. ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए तो अभी हमने क्या देखे, जनरल कैरेक्टर्स देखे। अब उसके बाद में रिप्रोडक्शन देख लेते हैं। तो रिप्रोडक्शन इसमें होता है only and only sexual type. कैसा होता है? Only and only sexual reproduction हमें इसमें देखने को मिलता है। Earthworm and leeches are monoecious, Nereis is dioecious, development is indirect. अब देखो अर्थवॉर्म लीच, अब ये जो है ये भी एनेलिडा के मेंबर हैं, और जो नेरीस है ये भी अर्थवॉर्म के मेंबर, ये भी एनेलिडा के मेंबर हैं। लेकिन जो अर्थवॉर्म और लीचेस हैं ये होते हैं मोनोशियस, और जो नेरीज होती है वो होती है डायोशियस। तो हम क्या समझते हैं मोनोशियस और डायोशियस से? तो देखो यहाँ पे समझ लो, मोनोशियस का मतलब होता है, मोनोशियस का मतलब होता है बाइसेक्सुअल, दोनों सेक्सेस प्रेजेंट होते हैं। क्या मतलब होता है? बाइसेक्सुअल। मोनोशियस का मतलब ही क्या है? बाइसेक्सुअल, ठीक है, both the sexes are present. And dioecious का क्या मतलब है? डायोशियस, तो डायोशियस का मतलब होता है यूनिसेक्सुअल, कि सेक्सेस जो होते हैं वो सेपरेट होते हैं, मेल और फीमेल जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, they are not present in a single organism. तो अर्थवॉर्म और लीच कैसे होते हैं? दे आर बाइसेक्सुअल और मोनोशियस। एंड जो नेरीज होती है वो कैसी होती है? डायोशियस या फिर यूनिसेक्सुअल। तो आपको ये याद रखना है, ठीक है, कि आप ऐसा मत कुछ थंब रूल बनाओ कि सारे एनिलिडा जो होते हैं वो बाइसेक्सुअल होते हैं, तो फिर नेरीज उसमें एक्सेप्शन की तरह आप याद रखो, है ना। तो इसलिए नेरीज आपको लर्न रखना है कि जो नेरीज होती है वो डायोशियस या फिर यूनिसेक्सुअल होती है। बाकी जनरली जो अर्थवॉर्म और लीचेस होते हैं वो कैसे होते हैं? दे आर बाइसेक्सुअल और मोनोशियस, ठीक है। लास्ट बात करते हैं डेवलपमेंट। तो डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट। तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट से हम क्या समझते हैं?
डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट मतलब कि there is no larval stages, ठीक है, ओके। तो आप समझ गए कि डेवलपमेंट क्या मतलब है कि नो लार्वल स्टेजेस, इसमें कोई भी लार्वल स्टेजेस नहीं होती, तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट हो गया। तो यहाँ पे आपने क्या क्लियर हुआ, आपको क्लियर हुआ रिप्रोडक्शन, ठीक है। आपने समझ गए किस टाइप का होता है, सेक्सुअल होता है, अर्थवॉर्म लीच कैसे होते हैं, नेरीज कैसे होता है, डेवलपमेंट कैसा होता है। अब वो जो एक टेबल आप बना रहे हैं पॉरीफेरा वाली वीडियो से, उस चैप्टर का आज नेक्स्ट, उस टेबल का आज नेक्स्ट कॉलम कंप्लीट कर लीजिए। किसका, एनेलिडा वाला। एनेलिडा के जनरल कैरेक्टर्स और उसका रिप्रोडक्शन वाला पार्ट आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब बचता क्या है इसमें, अब जो इसमें बच जाता है वो बच जाता है यूनिक फीचर्स। कि क्या होते हैं यूनिक फीचर्स, तो चलिए देख लेते हैं। इंटरैक्शन विथ मैनकाइंड, जो एनेलिडा होते हैं, स्पेशली मैं किसकी बात करूं, अगर अर्थवॉर्म की बात करूं तो दे इंटरैक्ट विथ मैनकाइंड, हमारे काम का है। अब आप सोच रहे होगे कि मैम केचुआ अर्थवॉर्म हमारे क्या काम का है, तो जो केचुआ और अर्थवॉर्म है वो हमें किसमें हेल्प करता है, worm cast, vermicomposting, food and medicine. अब फूड की तरह हमारी कंट्री में यूज नहीं हो रहा, बट चाइना एंड ऑल में यूज होता है। वर्मी कास्ट क्या होता है, जो अर्थवॉर्म होते हैं वो मिट्टी में रहते हैं, ठीक है, मिट्टी पर फीड करते हैं। अर्थवॉर्म का न्यूट्रिशन अगर मैं आपको बताऊं तो उसे बोला जाता है डेट्रीवोरस। क्या बोला जाता है, डेट्रीवोरस, मतलब वो मिट्टी खाता है, मिट्टी में जो ह्यूमस है उस पर फीड करता है। तो जब वो मिट्टी को कंज्यूम करता है तो वो क्या बनाता है, मिट्टी को फर्टाइल बना देता है। इसी को हम लोग बोलते हैं वर्म कास्ट या वर्मी कंपोस्टिंग। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, वर्मी कंपोस्टिंग। तो जब खाद बनानी होती है ना, कंपोस्ट बनाना होता है, उसमें अर्थवॉर्म्स को डाला जाता है ताकि अच्छे से वहां पर खाद बने, क्योंकि वो उसमें हेल्प करेगा, डेट्रीवोरस है, उसमें फीड करेगा और अच्छे से उसको कंपोस्ट बनने में हेल्प करेगा। तो पहला क्या होगा, इंटरेक्शन विद मैनकाइंड, मैनकाइंड के साथ इंटरेक्ट करता है और हेल्प करता है। अब और बात करें यूनिक फीचर्स में, segmentation like rings. Unique feature में आपको ध्यान रखना है सेगमेंटेशन इज प्रेजेंट। अभी तक जितने भी फाइलम पढ़े थे आपको किसी में मैंने नहीं बोला था कि सेगमेंटेशन प्रेजेंट है, लेकिन आपको ध्यान रखना है, आप फिगर देख के इजीली बोल सकते हो। ये वाला देखो, ये वाला फिगर अर्थवॉर्म है कि आज अभी के अभी गूगल पे लॉन्गेस्ट अर्थवॉर्म सर्च करना, जब आप उसको देखोगे ना, लकड़ी में एक आदमी उसे फंसा के खड़ा हुआ होगा, उसमें इतने क्लियर कट ये सर्कल्स दिखते हैं, इतना क्लियर कट बॉडी डिवीजन दिखता है कि आप बोलोगे अरे हाँ ये तो हमने पढ़ा है, दिस इज मेटामेरिज्म। बॉडी में क्या होना, डिविजन्स होना, सेगमेंट्स होना, मेटामर्स होना, क्या कहलाता है, मेटामेरिज्म। तो segmentation like rings is a unique feature of Annelida, ठीक है। और बहुत ही ईजिली ऑब्जर्व होता है, ऐसा नहीं कि आपको बहुत माइक्रोस्कोप लगा के देखना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है, ईजिली दिखेगा। और क्या है यूनिक फीचर, और ये स्पेशली किसकी बात कर रहे हैं, अर्थवॉर्म की, ठीक है, अर्थवॉर्म की। वैसे सब में ही होंगी रिंग्स अगर एनेलिडा है, लेकिन स्पेशली अर्थवॉर्म में बहुत क्लियर कट आपको विजिबल होती है। और बात करें तो longitudinal and circular muscles helps in locomotion.
इनमें स्पेशल लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स होती हैं। Longitudinal and circular muscles are present जो इनको मूवमेंट में हेल्प करती हैं। अगर अर्थवॉर्म को देखा होगा चलते हुए बहुत अच्छे से देखा होगा, या फिर वो नीरीज या सेंटीपीड या मिलीपीड देखी होगी आपने, तो वो इतने अच्छे से ऐसे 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 करके मूव करके जाते हैं ना, तो वो क्यों मूव कर पा रहे हैं? बिकॉज उनकी जो बॉडी होती है उसमें एक्स्ट्रा मसल्स होती हैं, लॉन्गिट्यूडनल एंड सर्कुलर। ऐसे देखो, एक लेयर है सपोज, एक लेयर और ये दूसरी लेयर, तो जो एक लेयर है उसमें ऐसी लॉन्गिट्यूडनल मसल्स प्रेजेंट होती होंगी, इस टाइप की लॉन्गिट्यूडनल मसल लंबी लंबी, और जो दूसरी लेयर है उसमें प्रेजेंट होती हैं सर्कुलर मसल्स। तो ये जो दो लेयर हो गई मसल्स की, ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं उस स्पेसिफिक एनालिडा को फॉर मूविंग और फॉर लोकोमोशन। तो आपको ध्यान रखना है इसका यूनिक फीचर कि they have two muscle layers, longitudinal and circular, ठीक है, जो उसको लोकोमोशन में हेल्प करती हैं। Locomotory organs known as setae in earthworm और पैरापोडिया इन नेरीज। अब इसमें चलो आपने पहले देख लिया कि उसमें मसल्स हैं जो उसको मूवमेंट में हेल्प करी है, साथ ही साथ में इनमें एक्स्ट्रा लोकोमोटरी organs देखे गए। अब लोकोमोटरी organs क्या होते हैं? वो ऑर्गन जो आपको पोजीशन चेंज करने में हेल्प करें। जैसे सपोज मैं अभी यहाँ खड़ी हुई हूँ, अब मुझे चल के अगर यहाँ तक आना था तो मेरे को मेरे कौन से ऑर्गन ने हेल्प करी? ऑब्वियस ही बात है, मुझे मेरे लोअर लिम्स, दैट इज मेरे लेग्स ने हेल्प करी। तो सिमिलरली जो अर्थवॉर्म है उनमें पहली बार देखे गए लोकोमोटरी organs, मतलब ऐसे organs जो पोजीशन चेंज करने में हेल्प करेंगे। तो वो क्या थे? अर्थवॉर्म में उन organs को हम बोलते हैं सीटे, एंड नेरीज में उन organs को क्या बोलते हैं? उन ऑर्गन को बोलते हैं पैरापोडिया। क्या बोलते हैं उनको? पैरापोडिया। तो आपको याद रखना है setae and parapodia, they are nothing but the locomotory organs. वो कुछ नहीं है, कुछ ऐसा बहुत अलग सा नहीं है। अर्थवॉर्म में जो लोकोमोटरी ऑर्गन है, ऐसा ऑर्गन है जो चलने में हेल्प करता है, उसको हम बोल देते हैं सीटे। और नेरीज में जो ऑर्गन चलने में हेल्प करता है, लोकोमोटरी ऑर्गन है, उसको हम बोल देते हैं पैरापोडिया। तो ये यूनिक फीचर हो गया कि प्रेजेंस ऑफ लोकोमोटरी organs. ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए paired ganglia connected by lateral nerves through a double ventral nerve cord. अब इनमें थोड़ा सा कहीं ना कहीं ब्रेन का डेवलपमेंट देखा गया, प्रॉपर ब्रेन नहीं था, बट दे हैव गैंग्लिया। क्या प्रेजेंट है इनमें, क्या देखे गए? गैंग्लिया देखे गए, दैट इज पेयर्ड गैंग्लिया, जो कि क्या होता है, जो कि कनेक्टेड रहते हैं laterally by a double ventral nerve cord. अगर इनके वेंट्रल वाले बॉडी सरफेस पे, अगर सपोज ये एक अर्थवॉर्म है तो जिनका वेंट्रल सरफेस है ये, तो उस पर यहाँ पे प्रेजेंट होती है एक नर्व कॉर्ड। ये जो मैं येलो कलर से ड्रॉ कर रही हूँ, ये प्रेजेंट होती है उसमें एक नर्व कॉर्ड, येलो डबल होती है। तो क्या होता है, ये जो डबल है एक कॉर्ड है, वेंट्रल नर्व कॉर्ड, मतलब नर्व है, सीधी बात नर्व कॉर्ड है ये, नर्व कॉर्ड।
तो ये जो नर्व कॉर्ड है इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, इसमें यहाँ पे कनेक्टेड होते हैं गैंग्लिया। क्या कनेक्टेड होते हैं इसमें? गैंग्लिया। अगर आप ये देख पा रहे हो इनमें एक रिंग स्ट्रक्चर बनता है गैंग्लिया का ऊपर, ये आप देख पा रहे हो ना, रिंग स्ट्रक्चर एक बाइफर्केट हो रही है और फिर ज्वाइन हो जा रही है ऊपर, तो एक रिंग स्ट्रक्चर देखने को हमको मिलता है। तो आपको याद रखना है ये वाला पॉइंट कि paired ganglia connected by lateral nerves to a double ventral nerve cord is a characteristic feature of Annelida और अर्थवॉर्म। स्पेसिफिकली किसका फीचर है ये? अर्थवॉर्म का फीचर है। ठीक है, एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले अर्थवॉर्म, उसका जिसका नाम, नाम क्या होता है? Pheretima. Pheretima is the scientific या biological name of earthworm, Pheretima. दूसरा कौन होता है? हिरुडिनेरिया। तो हिरुडिनेरिया कौन है? हिरुडिनेरिया जो होता है वो लीच होती है। Leech is the common name. जो कॉमन नेम होते हैं ना उनको हम ब्रैकेट में लिखते हैं, बायोलॉजिकल नेम को बाद पहले लिखा जाता है। तो देख लो इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना आप कि फेरिटिमा और ब्रैकेट में आएगा अर्थवॉर्म, देन हिरुडिनेरिया ब्रैकेट में कौन आएगा? Leech, common name is leech. And last में कौन आता है? लास्ट में आता है नेरीज सैंड वॉर्म। इसे क्या बोलते हैं हम लोग? सैंड वॉर्म। तो ये तीन एग्जाम्पल्स हैं एनेलिडा के जो आपको लर्न होने चाहिए। ठीक है, और आपको क्या याद रखना है, इनको हम लोग एनेलिडा इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनकी बॉडी पे छोटे छोटे एन्यूलस प्रेजेंट होते हैं, दैट इज रिंग्स। एन्यूलस मतलब रिंग्स, तो छोटे छोटे रिंग्स प्रेजेंट होती हैं, एन्यूलस बोलते हैं जिन्हें। चलिए देख लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से। Grade of organisation is organ system, symmetry is bilateral, germ layer तीन होती हैं तो ट्रिप्लोब्लास्टिक, सीलोम प्रेजेंट होता है, true coelomate, first true coelomate organism है तो सीलोमेट हो गए। हैबिट एंड हैबिटेट की बात करें तो terrestrial, freshwater, marine कुछ भी हो सकते हैं, फ्री लिविंग और पैरासिटिक। डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होता है। रेस्पिरेटरी से कैसा होता है? क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होता है स्किन के थ्रू अगर ज़मीन पे है, और अगर पानी में है तो ब्रेंकियल हो सकता है या फिर गिल्स के थ्रू हो सकता है। सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर हम बात करें तो it is of closed type. Reproduction की बात करें तो सेक्सुअल होता है, अर्थवॉर्म और लीच कैसे होते हैं? मोनोशियस होते हैं, और नेरीज कैसा होता है? डायोशियस होता है। डेवलपमेंट कैसा होता है? इनडायरेक्ट डेवलपमेंट इनमें होता है। यूनिक फीचर्स की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो यूनिक फीचर है वो क्या है? सेगमेंटेशन। क्या प्रेजेंट होता है? सेगमेंटेशन। उसके बाद में मसल्स होती हैं, लॉन्गिट्यूडनल एंड सर्कुलर मसल, जो उसको लोकोमोशन में हेल्प करती हैं। साथ ही साथ में इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं? लोकोमोटरी ऑर्गन्स, जिसको सीएटे बोलते हैं अर्थवॉर्म में और पैरापोडिया बोलते हैं लीच में। ये आपने देख लिया था। एक्सक्रीशन बाय नेफ्रीडिया इंपॉर्टेंट है। अब देखो ये वाली जो बात हुई ना, एक्सक्रीशन बाय नेफ्रीडिया, ये वाली बात थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि प्लेटी हेलमिन्थ्स में जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन था उनको हमने फ्लेम सेल्स बोला था, यहाँ पर जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है उन्हें बोलते हैं नेफ्रीडिया। तो नेफ्रीडिया ट्यूब्यूलर स्ट्रक्चर्स होते हैं जो बॉडी से सारा एक्सक्रीटरी जो होता है उसको ड्रेन कर देते हैं। तो आपको ध्यान रखना है एक्सक्रीशन किसके थ्रू होता है, नेफ्रीडिया के थ्रू होता है। Paired ganglia, lateral nerve, double ventral nerve cord. तो पेयर्ड गैंग्लिया होते हैं लेटरल नर्व्स के through double ventral nerve cord से कनेक्टेड रहते हैं।
एक बात जो रह गई थी वो सिर्फ यही वाली थी कि कौन सी वाली, एक्सक्रीशन इज बाय नेफ्रीडिया। तो आप ये ध्यान रखिए एक्सक्रीशन किसके थ्रू होता है, नेफ्रीडिया के थ्रू। बाकी एग्जाम्पल्स आपने क्या देखे, एग्जाम्पल्स आपने देखे Pheretima, earthworm, Hirudinaria leech and Nereis. ठीक है, तो ये तीन आपने बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल्स देख लिए। So that is all for today. ये था किसका डिटेल वीडियो, phylum annelida का। अब जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम डिटेल स्टडी करेंगे अबाउट फाइलम आर्थ्रोपोडा। बाकी कोई भी डाउट्स हो तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और step up academy को कर लीजिए subscribe. Thank you and keep watching.